हेलो, तो आज हम लोग मुलाकात कर रहे हैं एक नई चीज के साथ। करंट अफेयर्स में एक मुद्दा चल रहा है, Electric Highway Project. तो Electric Highway Project एक रीसेंट डेवलपमेंट जो हमको देखने को मिल रहा है इंडिया के रिस्पेक्ट में। ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि कुछ कंट्रीज हैं जिन्होंने Electric Highway Project पे काम शुरू कर भी दिया है और सक्सेसफुली रन भी कर रहा है। जैसे सामने आपको एक इमेज ऑलरेडी दिखाई दे रही, तो आज हम लोग बड़ा ही डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि रिसेंटली जो कि इंडिया के ट्रांसपोर्ट और रोड मिनिस्टर हैं जिनका नाम है श्री Nitin Gadkari, उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि Delhi और Jaipur के बीच में पहला इलेक्ट्रिक हाईवे इंडिया में कुछ दिनों में बन सकता है। तो ये एक प्रस्तावित प्रोजेक्ट है और अगर पास हो जाता है तो हमको ये चीज कुछ दिनों में रियलिटी बनकर दिखाई भी देगी। तो आइए इसके बारे में डिस्कशन शुरू कर लेते हैं। Electric Highway Project जैसा आपको सामने देखने को मिल रहा है, यहां पर एक डेडिकेटेड लेन होती है जहां पर ट्रक्स और बसेस को इलेक्ट्रिसिटी के माध्यम से चलाया जा सकता है। अब यहां पर एक जो चीज लगी है जिसको हम लोग कहते हैं पेंटोग्राफ, सभी लोग बिल्कुल ध्यान दें, यह है पेंटोग्राफ। ऑलरेडी आप इस चीज से परिचित हैं, शायद नाम पहली बार सुन रहे हो या नाम भी सुना हो। तो पेंटोग्राफ हम लोग ट्रेन्स में ऑलरेडी देखते हैं, जहां पर एक ओवरहेड ऊपर से एक बिजली की तार जाती है और उससे ये ट्रेन पर लगा हुआ पेंटोग्राफ कनेक्ट करता है। तो ये पेंटोग्राफ का काम क्या है? बड़ा ही आसान काम है कि जो ऊपर जो बिजली है उसको नीचे तक यहां तक पहुंचाना है, जिससे ट्रेन चलती रहेगी। बस एग्जैक्टली वही टेक्नोलॉजी जब हम बस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, रोड्स पर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम लोग इसको ई हाईवे प्रोजेक्ट या Electric Highway Project बोलते हैं। तो ऊपर ई हाईवे भी आपको दिख रहा है, बात वही है, ई हाईवे या इलेक्ट्रिक हाईवे। यहां पर ये पेंटोग्राफ यहां से अटैच्ड है, यहां पर बैटरीज लगी है। अब इसकी जरूरत क्या है? क्योंकि नॉर्मली भी आपको मालूम है कि कार्बन एमिशन, कार्बन उत्सर्जन इतना ज्यादा बढ़ता जा रहा है कि सरकार अलग-अलग स्कीम से प्रमोट वैसे ही कर रही है कि आप इलेक्ट्रिक व्हीकल अपनाओ। अब ध्यान से सुनिएगा, नॉर्मली टू व्हीलर या फोर व्हीलर तो घर से बैटरी चार्ज कर सकते हैं इलेक्ट्रिक गाड़ियों की। आपने सुना होगा कि ओला भी बना रहा है टू व्हीलर, इसके अलावा फोर व्हीलर्स में बात करें तो टेस्ला एक बड़ा नाम है इलेक्ट्रिक बैटरी से चलने वाला, उनको घर से चार्ज किया जा सकता है। घर से चार्ज करा आपने, दो चार घंटे घूमा और ज्यादा घुमा और वापस रख दिया, कोई दिक्कत नहीं हुई। लेकिन जब हम बसेस या ट्रक्स की बात करते हैं तो ये इंटर स्टेट मूवमेंट करते हैं, एक शहर से दूसरे शहर, एक राज्य से दूसरे शहर, एक राज्य से दूसरे राज्य, बहुत लंबा ट्रेवल करते हैं और हम ये देखते हैं कि ये लोड भी बहुत ज्यादा कैरी करते हैं। तो ये अगर बैटरी कैरी करेंगे तो कितना देर चलेगी? ऑब्वियस सी बात है, नहीं चल पाएगी। अभी ऐसा भी नहीं कर सकते ना कि वापस घर आ जाओ चार्ज कर लो। तो ऐसी स्थिति में इन लोगों के लिए साथ में बैटरी कैरी करना जो एक ही बार चार्ज हुई वो पॉसिबल नहीं है, लगातार चार्ज होना जरूरी है और इसलिए ये ई हाईवे प्रोजेक्ट का रेलेवेंस है। अब यहां पर जो हम तार देख रहे हैं, इससे यहां पे बैटरी जो लगी है वो कॉन्स्टेंटली चार्ज होती रहेंगी। ये जो गाड़ियां भी बनाई जा रही हैं, ये असल में हाइब्रिड गाड़ियां हैं। हाइब्रिड का मतलब है कि जब आपको नॉर्मल इस लेन में आप चल रहे हो जो स्पेशली बनाई गई है डेडिकेटेड लेन, जब गाड़ी यहां पर चल रही है तब तो बढ़िया है, लेकिन बीच बीच में ऐसा भी होगा ये हर जगह बनाना पॉसिबल नहीं, जहां बीच में ये नहीं है तो ये पेट्रोल चालू कर सकते हैं अपना और पेट्रोल से गाड़ी चलने लगेगी। तो ये हाइब्रिड व्हीकल्स बनाए जाएंगे, यहां पर बैटरी कॉन्स्टेंटली चार्ज होती जाएगी। बाकी जो गाड़ियां होंगी जो टू व्हीलर फोर व्हीलर होंगे वो इस लेन में चलेंगे। यहां पर आपको दिख रहा है कि कोई ऐसा हाईवे, इलेक्ट्रिक हाईवे नहीं दिखता है आपको, तो वो बाकी गाड़ियां यहां चलेंगी। चलें तो अगली बात करते हैं। Pantograph is an apparatus mounted on the roof of an electric train और electric bus to collect power through contact with an overhead line. तो ऊपर आपको इसका हिंदी ट्रांसलेशन भी आसानी से उपलब्ध है। चलें, ये वाली चीज भी मैंने बता दी। इस परियोजना में एक ओवरहेड इलेक्ट्रिक केबल को वाहन के ऊपर लगे संपर्क रॉड से जोड़ा जाएगा, जिससे वाहन की बैटरी लगातार चार्ज होती रहेगी और ये एक अत्यधिक ऊर्जा कुशल तकनीक है और यह कार्बन उत्सर्जन को कम करने में मददगार साबित होगी। चलें, अब यहां पे इंडिया का पहला इलेक्ट्रिक हाईवे दिल्ली से Jaipur के बीच में, तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी ये बात आपके काम की है। अब मैं आपको बता दूं, असल में ये जो दिल्ली और Jaipur के बीच में इलेक्ट्रिक हाईवे प्रोजेक्ट बन रहा है, ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे का ही पार्ट है। तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे का पार्ट के अंदर Delhi Jaipur रोड आता है, जहां पर ये प्रोजेक्ट बन रहा है, ठीक। लेकिन इतना ध्यान से सुनने की इसमें कोई बात नहीं, ये काम की बात नहीं। जो काम की बात बस इतना है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से दिल्ली और Jaipur के बीच में हम देख रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट आएगा। इसके अलावा एक और इलेक्ट्रिक हाईवे दिल्ली और मुंबई के बीच में एक और बनने का सेकंड जो प्रपोजल है, जो दूसरा प्रस्ताव है, वो इसी को लेकर है कि बाद में एक ये भी बनाया जाएगा। अब इसकी जरूरत क्या है, तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि पूरी दुनिया में अभी यह मुद्दा चल रहा है कि क्लाइमेट चेंज, जलवायु परिवर्तन, जहां पर हम देखते हैं कि तेजी से हम देख रहे हैं कि जो ग्लेशियर्स हैं वो पिघल रहे हैं, पिघल रहे हैं जब, तो ऐसी स्थिति में पानी का लेवल बहुत तेजी से बढ़ रहा है। कुछ कुछ तो ऐसे ऐसे देश हैं, आपने सुने होंगे मालदीव्स, इसके अलावा हम बात करें यमन, इसके अलावा लेगोस, इसके अलावा किरीबाती, ये कुछ ऐसे द्वीप हैं जो माना जाता है कि 2050 तक पूरी तरीके से डूब जाएंगे अगर क्लाइमेट चेंज रुका नहीं या स्लो डाउन नहीं हुआ, हमने अपना जो कार्बन उत्सर्जन है उसको रोका नहीं। तो उसी दिशा में ये बहुत जरूरी प्रयास है। लेकिन हम लोग अभी कर क्या रहे, पूरी दुनिया भर में हम देख रहे हैं कि अलग-अलग लोग ट्रीटी करके आ रहे हैं, संधियां करके आ रहे हैं, पेरिस ट्रीटी, ये ट्रीटी, फलाना ट्रीटी, लेकिन काम असल में हो नहीं पा रहा। तो जो जरूरत है और जो हम कर रहे हैं उसमें जमीन आसमान का फर्क अभी देखने को मिल रहा है। इसलिए इलेक्ट्रिक हाईवे बिल्कुल एक बहुत जरूरी चीज जो हमारे देश को तुरंत रिस्पेक्ट में चाहिए, लेकिन अभी ये प्रस्तावित स्टेज में है। रिसेंटली आपने सुना होगा, इसी साल मई 2021 की बात है, जो दुनिया का सबसे बड़ा आइसबर्ग माना जाता है जिसका नाम था ए सेवेंटी सिक्स, वो अंटार्कटिका से अलग हो गया। देख सकते हो आप, यहां पे आपको ये शेल्फ दिख रही है जो कि बाकी की चीज से अलग हो गई है। देखो बीच में गैप दिख रहा है। ए सेवेंटी सिक्स आइसबर्ग इसका नाम था। और आप शायद जानकर हैरान रह जाओगे, ये 4300 320 किलोमीटर स्क्वायर का इसका पूरा एरिया है। अब आप इमेजिन करो कितना बड़ा एरिया अलग हुआ, ये क्यों हो रहा है? बात वही है कि कार्बन का उत्सर्जन, एमिशन रुक नहीं रहा है, बढ़ता जा रहा है। ऐसी स्थिति में हम देख रहे हैं कि जो टेम्परेचर है वो बढ़ रहा है, टेम्परेचर बढ़ रहा है तो बर्फ पिघल रही है। अरे भाई ये चीज देखो, हमारा नहीं तो कम से कम इस बेचारे गरीब का सोच लो, पोलर बियर, इनके लिए भी ये एक्सटिंक्शन का एक मुद्दा बन चुका है। और ये कहा जा रहा है कि जैसे कुछ जानवर वैसे ही पूरी दुनिया से गायब हो गए, शायद ये भी कुछ सालों बाद चले जाएंगे अगर हमने इनका ध्यान नहीं दिया, क्योंकि हमारी तरह नहीं रह सकते भाई इस एरिया में, इनके लिए बर्फ जरूरी है और वो पिघलती जा रही। ठीक। और ये सिर्फ हम यूनाइटेड नेशंस की एक रीसेंट रिपोर्ट की बात करें, यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट बोलती है कि हर हफ्ते, हर हफ्ते दुनिया के किसी ना किसी हिस्से में जलवायु परिवर्तन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से कहीं ना कहीं कोई आपदा आ रही है हर हफ्ते। तो पहले जिस चीज को हम इग्नोर करते थे वो हर हफ्ते दुनिया के किसी ना किसी हिस्से में हो रही है। हो सकता है डायरेक्टली हमको अफेक्ट ना करती हो, लेकिन आपने सुना होगा चेन्नई में, उत्तराखंड में, कहीं पर भी आप देखो कहीं कहीं बहुत ज्यादा बारिश हो जा रही है और कहीं कहीं हम देख रहे हैं कि बिल्कुल बारिश नहीं हो रही, बिल्कुल बंजर हो जा रहा है। हर प्रकार की चीज हमको अब आसपास देखने को मिल रही है और इस पर बात करने के लिए कोई तैयार नहीं है। आप और मैं इस टॉपिक को इसलिए डिस्कस कर रहे हो क्योंकि एग्जाम में हमारे लिए कुछ नंबर देने वाला क्वेश्चन है। इसके अलावा क्या हम लोग अपने दैनिक जीवन में जलवायु परिवर्तन पर सीरियस हैं क्या? कब कभी हम लोग, तुम लोग बात करते हो क्या? सवाल ही नहीं, हम लोग नहीं करते। अभी भी हम लोग इससे दूर हैं, जबकि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट मुद्दा आज भले ही ना हो हमारे लिए, लेकिन भविष्य की जो पीढ़ियां आएंगी वो हमको गालियां देंगी कि तुम लोगों ने कुछ नहीं किया और हमको मरने के लिए छोड़ दिया। सरकार की भी मैं बात करूं तो निश्चित रूप से उनने प्रयास तेज किए हैं, लेकिन असल बात तो यह है कि सरकार भी इतना ज्यादा सीरियस नहीं है, दूसरे मुद्दों पर ज्यादा फोकस है और जलवायु परिवर्तन पर ना ही कोई कुछ बात करना चाहता है ना सुनना चाहता है। बस हम लोग एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रहे हैं। तो हमारा प्यार हमेशा की तरह वही है, हमारा प्यार अभी भी वही कोयले और तेल से। क्या तुम लोग पब्लिक, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल कर रहे हो? इस चीज के लिए क्या तुमने सोचा कर रहे हैं? नहीं, हम लोग भी वही रेस में है कि हाँ सबको गाड़ियां चाहिए, इंडिविजुअल गाड़ियां होनी चाहिए, तो हम लोग भी उस चीज से निकल नहीं पाए। और मैं पर्सनली भी बात करूं, हाँ ये सही है कि हम लोग भी पर्सनली भी, मैं इतना सीरियस नहीं हूं, आप भी इतने सीरियस नहीं, तो मैं वही समझाना चाह रहा हूं आपको कि इस समय ये पूरी दुनिया में इस नंबर वन मुद्दा होना चाहिए। आप सोचो कुछ कुछ देश पूरी तरीके से डूबने वाले हैं, वो चिल्ला चिल्ला के कहना, अच्छा उनका उत्सर्जन सबसे कम है, वो ऐसे देश हैं जिन, जैसे मैंने बताया किरीबाती क्या कार्बन का उत्सर्जन करता है, कुछ नहीं, लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान उसको झेलना है। चले तो सबसे पहली बात हम कर लें अब एंजेला मर्कल की, यहां पर ये अचानक कैसे आ गई, तो हम देखते हैं कि एंजेला मर्कल, एंजेला मर्कल जो जर्मनी की चांसलर हैं, और आपने सुना भी होगा कि इन्होंने रिसेंटली अभी एक दो दिन पहले रिजाइन भी कर दिया है। 16 साल तक ये जर्मनी की चांसलर बने रहे, लेकिन अब इन्होंने रिजाइन कर दिया। बहुत बड़ी पॉलिटिशियन माना जाता है कि जर्मनी को यूरोप में सबसे बड़ी इकोनॉमी बनाने में इनका हाथ है, लेकिन अब इन्होंने रिजाइन कर दिया। लेकिन इनके समय की बात है, जब हम देखते हैं कि ये इनने शुरू किया था ये प्रोजेक्ट इलेक्ट्रिक हाईवे, तो ये बोल रही हैं गडकरी जी से, मेरा एक सपना है कि देखूं तुझे सपनों में। अब ये है श्री Nitin Gadkari, ये गुस्से में आ गई मैडम। अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा। तो जो Nitin Gadkari हैं उनने भी यही सेम सपना कॉपी पेस्ट है इनका भी, और Nitin Gadkari जी ने कुछ दिन पहले बोला है कि मुझे भी इलेक्ट्रिक हाईवे इंडिया में बनाना है। तो ओरिजिनली ये चीज जर्मनी से आती है, फिर वो Nitin Gadkari साहब इंडिया में आती है, और अब हम देख रहे हैं कि शायद कुछ दिनों में ये रियलिटी में कन्वर्ट हो जाए। In 2019 Germany introduced the first electric highway on its motorway system to recharge trucks as they drive. The e highway was built by German engineering company Siemens. तो मैंने जो आपको फर्स्ट इमेज दिखाई थी जिसमें हमने देखा था कि जो इलेक्ट्रिक हाईवे बना हुआ है वो जर्मनी की ही पिक्चर थी, जहां पर सीमेंस कंपनी जो दुनिया में एक बड़ी फेमस कंपनी, उसने इसको डिजाइन किया है जर्मनी में। इसके अलावा यह भी माना जाता है कि अगर ये प्रोजेक्ट इंडिया में लागू होता है तो जर्मनी में तो इसकी स्पीड जो तय की गई थी, जो सीमेंस ने बनाया है 90 किलोमीटर पर आवर से 100 किलोमीटर पर आवर, लेकिन भारत में भी इसका यह अनुमान है कि जब ये बन जाएगा, क्योंकि डेडिकेटेड लेन है तो आपको कुछ रुकने की तो जरूरत नहीं है, सीधे इलेक्ट्रिक हाईवे ट्रक्स और बसेस के लिए, तो माना जाता है कि 120 किलोमीटर पर घंटे की रफ्तार से भी ट्रेवल किया जा सकता है। इसके अलावा लागत 70% तक कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि आपको पेट्रोल डलवाने की कोई जरूरत नहीं, डीजल डल-, डलवाने की कोई जरूरत नहीं है, बिजली से चलेगी। तो अगर ये लागू हो जाता है तो निश्चित रूप से ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम हो जाएगा, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट अगर कम हो गया तो जो हम चीजों का इस्तेमाल कर रहे हैं वो अपने आप ऑब्वियस सी बातें कम हो जाएगा। भाई कोई भी चीज जो हमारे पास हम खरीद रहे हैं उसमें ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट जुड़ा है, लेकिन अगर वो हटी जाएगा कॉस्ट तो हमारे लिए वो चीज सस्ती हो जाएगी। इसमें अगर एक डेवलपमेंट और हो जाए तो इसका जो कार्बन फुटप्रिंट है यानी कार्बन उत्सर्जन है वो जीरो हो जाएगा। और वो क्या है, अगर जो ओवरहेड जो वायर है, जो केबल है ओवरहेड, अगर मान लो हम उन ओवरहेड केबलों को किसी प्रकार से अगर हमने उनको सोलर चार्ज कर दिया, जैसे सोलर पैनल होते ना, जैसे हमने इन वायर्स को अगर सोलर चार्ज कर दिया किसी प्रकार से, सूरज से जो एनर्जी है वो हमने लेकर इनसे इसका चार्जिंग कर दिया। अभी तो बिजली वाली टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, है ना, अभी तो ये बिजली से चल रहा है, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन अगर यहां पर अगर हमने इनको सोलर पैनल से चार्ज किसी प्रकार से कर दिया तो हम देखेंगे कि जो कार्बन फुटप्रिंट है वो जीरो तक हो जाएगा, और कार्बन फुटप्रिंट जीरो हो जाता है तो इससे बड़ी कोई और बात है ही नहीं। लेकिन अभी तक ये टेक्नोलॉजी है नहीं। अभी तक जो टेक्नोलॉजी वो ये है कि हम लोग जो सोलर रोड बना सकते हैं, आप देख रहे हो कुछ कुछ देशों में ये बन गया है, सोलर रोड बन गया है, सोलर फुटपाथ बन गया है। ये है सोलर कैनोपी कि ऊपर आपने सोलर पैनल लगा दिया, आप देख सकते हो कार नीचे है सोलर कैनोपी, ये भी अवेलेबल है। चीन ने कुछ समय पहले सोलर रोड भी बना दिया। तो ये सब टेक्नोलॉजी हमारे पास है, लेकिन हम इन वायर्स को अगर चार्ज कर पाए तो इससे बेहतर और कोई बात ही नहीं है। तो if the overhead cables are by some means charge by solar energy then the e highways will have a zero carbon footprint. तो इसी के साथ हमारा इलेक्ट्रिक हाईवे का ये छोटा सा एक अपडेट कंप्लीट होता है। Thank you very much.